डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Study With Dular में। बच्चों यहाँ पे हमारे पास है एक्सरसाइज 5.2 और ये Class 7 का एनसीईआरटी का ये मैथ है। न्यू बुक में भी एक्सरसाइज दिया हुआ है। चलिए अभी इसको बनाने के लिए देखिए क्वेश्चन आप देख रहे हैं इस तरह का जो फिगर बना हुआ है। हालांकि मैंने इस चैप्टर का जो फर्स्ट वीडियो बनाया हुआ था उसमें मैंने इसको समझाया था, तो ज़्यादातर नहीं समझाया था, लेकिन आप इसको सॉल्व करने के लिए आपको पहले इसको समझना होगा। इस तरह का जो दो पैरेलल लाइन रहेगा और एक ट्रांसवर्सल खींचा हुआ रहेगा, तो उसमें जो है 8 एंगल बनते हैं और आठों एंगल को किस किस तरह से नेम दिया जाता है, उसका क्या नाम होता है, उन सबको जानना पड़ेगा, तभी आप इसको बना पाएंगे। देखिए पीछे में सारा कुछ समझाया हुआ है। ये इस पिक्चर को आप देख सकते हैं। देखिए इस पिक्चर को जो है ये बिल्कुल सीधा है, ये बिल्कुल सीधा है और इसमें एक लाइन खींचा गया है, ठीक है, ये बिल्कुल सही है। बाकी जो है कई सारे दूसरे तरफ से दिए हुए हैं और उस पर समझाया गया है। देखिए यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे देखिए ये है जो कि स्पेशली आपको समझना है और यहाँ पे जो है सारे नाम दिया हुआ है। और ये फिगर जो है ये एल लाइन जो है और एम लाइन जो है ये पैरेलल नहीं है, इसीलिए ये सारे एंगल्स जो है वो इक्वल नहीं है। लेकिन वही लाइन जो है अगर पैरेलल होते तो सारे एंगल्स जो है एक दूसरे के इक्वल होते, जैसे कि यहाँ पे बतलाया गया। तो फिर समझिए यहाँ पे उस फिगर को जहाँ जो मैंने पहले आपको दिखाया क्वेश्चन नंबर 2 में, बिल्कुल वो फिगर पे ये फिट होता है। इंटीरियर एंगल्स सबसे पहले समझिए यहाँ पे इंटीरियर एंगल्स और एक्सटीरियर एंगल। इंटीरियर कौन होता है? ये जो लाइन है, ठीक है, ये लाइन दो लाइन है, तो इसके अंदर वाला, अंदर वाला नीचे वाला एंगल 3 4 इधर हो गया और 5 6 ये इधर हो गया, ये अंदर वाला हो गया, ठीक है। इंटीरियर मतलब अंदर ही होता है, तो ये एंगल जो है इंटीरियर एंगल हो गया 3 4 एंगल 3 4 5 6, ये चार एंगल जो है वो इंटीरियर एंगल हो गया। 3 देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है एंगल 3 4 एंगल 5 एंगल 6, ये इंटीरियर हो, इंटीरियर एंगल हो गया। अब जो है ये एक्सटीरियर एंगल, एक्सटीरियर मतलब होता ही है बाहर, बाहर के साइड की ओर, तो बाहर इस लाइन से उधर बाहर 1 2 ये दोनों बाहर हो गया और 7 8 ये दोनों बाहर हो गया। चार एंगल जो है वो एक्सटीरियर एंगल हो गया, 1 2 7 8 ये एंगल जो है एक्सटीरियर हो गया। अब आगे जो है क्या नाम दिया जाता है, pair of corresponding angles. Corresponding angles देखिए कई पेयर है। कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल में आपको याद रखना है, एक अंदर रहेगा जैसे कि ये एंगल 3 हो गया और एक बाहर रहेगा, उसी के सेम साइड में एक बाहर रहेगा 3 7, ये जो है इक्वल होता है। यहाँ पे इक्वल नहीं इसलिए नहीं हो पाएगा क्योंकि ये लाइन पैरेलल नहीं है, ये दोनों लाइन जो है पैरेलल नहीं है, लेकिन रूल वही बतलाया जा रहा है। 3 और 7 ये हो गया कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल, ठीक है। देखिए आपको दिया होगा 3 7 यहाँ पेयर दिया हुआ है और ठीक इस साइड से लेते एक बाहर हो गया 1 और 5, 1 5 बाहर हो गया और एक अंदर हो गया, देखिए वन फाइव सबसे फर्स्ट में दिया हुआ पेयर, उसके बाद इधर भी सेम उसी तरह से होगा, टू हो गया बाहर और सिक्स हो गया अंदर, टू और सिक्स, टू सिक्स ये हो गया कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल। उसी तरह से एक अंदर हो गया एंगल फोर और एक बाहर हो गया एंगल एट। देखिए एंगल फोर एंगल एट दिया हुआ है, ये कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल हो गया। तो कॉरेस्पॉन्डिंग जो है यहाँ पे चार पेयर है, वन टू थ्री फोर, चार पेयर। उसके बाद pairs of alternate interior angle, interior देखिए इंटीरियर में कितने एंगल थे, चार एंगल, थ्री फोर फाइव सिक्स, ये इंटीरियर में है। तो इसमें अल्टरनेट इंटीरियर एंगल का पेयर होता है, तो इसमें क्या होता है, एक इस साइड हो गया और एक इस, इस साइड हो गया, एक इधर साइड हो गया, एक इधर साइड हो गया। तो यहाँ पे देखिए थ्री और सिक्स ये दोनों इक्वल होंगे और ये पेयर है अल्टरनेट इंटीरियर एंगल का। देखिए यहाँ पे थ्री सिक्स और एक इधर से हो गया फोर फाइव, फोर फाइव ये हो गया। उसके बाद अल्टरनेट इंटीरियर हो गया, अल्टरनेट एक्सटीरियर भी होगा, pair pairs of alternate exterior angles. अब क्या होगा, अब ये बाहर की बात कर रहा है, एक्सटीरियर में वन टू सेवन एट आ गया, तो अल्टरनेट एक इस साइड होगा और एक इस साइड होगा, ये वन और एट जो है इक्वल होगा, ठीक है, वन एट, यहाँ पे देखिए वन एट दिया हुआ है और एक इधर से हो गया टू और सेवन, ये इक्वल होगा, टू और सेवन, ये पेयर है अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल का पेयर। ये सिर्फ पेयर बतला रहा है, यहाँ पे इक्वल नहीं होगा क्योंकि ये लाइन जो है वो पैरेलल नहीं है, मैं बार बार बतला चुका हूँ आपको, लेकिन जहाँ पे पैरेलल लाइन दिया जाता है वो इक्वल होता है। अब यहाँ पे सेम साइड, सेम साइड जो होता है, जैसे ये इंटीरियर का हो गया, एक्सटीरियर का सेम साइड हो गया, इस तरह से यहाँ पे इंटीरियर का सिर्फ सेम साइड बतलाया गया है, एक्सटीरियर का भी वही चीज़ अप्लाई होगा, उसमें भी वही लागू होगा। देखिए यहाँ पे दिया गया pairs of interior angles on the same side of the transversal. Transversal इस पी, पी लाइन जो दिया हुआ है इसको ट्रांसवर्सल कहा जाता है। ये दो लाइन जो होता है वो पैरेलल लाइन होता है। यहाँ पे सेम साइड अगर थ्री और फाइव को लेते हैं, इंटीरियर भी है और सेम साइड है, तो यहाँ पे ये जो है इसको ही कहा जाता है interior angles on the same side of the transversal. तो इन दोनों का सेम, इन दोनों का सम जो होता है इसको जोड़ने के बाद 180 डिग्री आता है। मैं पहले समझा चुका हूँ इसलिए मैंने 180 डिग्री लिखा है। देखिए यहाँ पे कई बार क्या होता है कि इंट्रोडक्शन वीडियो दिया तो उसमें जब मैं ये बना रहा हूँ और फिर मैं आपको बोलूँगा कि आप स्किप करके और इंट्रोडक्शन वीडियो पहले देख लीजिए, तो किसी को भी ऐसा देखना पसंद नहीं है। आप जो बताना इस वीडियो में बतला दीजिए, तो इसलिए मैं आपको समझा देता हूँ। आपको अगर देखना हो तो आप बाद में देख सकते हैं। 180 डिग्री होता है। अगर इंटीरियर का सेम साइड में 180 डिग्री हो रहा है तो एक्सटीरियर का भी सेम साइड में 180 डिग्री होगा। अगर 1 और 7 हम ले लेते हैं, इसका सम 180 डिग्री ही होगा। ये हो गया, आपको टोटल मिल गया। और यहाँ पे आपको क्या चीज़ नहीं मिला, यहाँ पे आपको लीनियर पेयर हम पहले पढ़ चुके हैं। लीनियर पेयर इस तरह से होगा, वन टू लीनियर पेयर पढ़ चुके हैं और वर्टिकल अपोजिट एंगल भी हम लोग पढ़ चुके हैं। तो वर्टिकल अपोजिट एंगल इस तरह से होता है, टू और थ्री इक्वल होगा, फोर और वन और फोर इक्वल होगा, ये वर्टिकली अपोजिट एंगल्स कहलाता है। इतनी सारी चीज़ें हैं। चलिए अब इसको हम सॉल्व करते हैं।
अगर आपको समझ में नहीं आया है तो फिर से आप उसको सुने और जब तक आपके दिमाग में नहीं आ जाता है तब तक जो है आप उसका प्रैक्टिस करें, फिर आपको आ जाएगा। इसके अलावा आप क्वेश्चन जो मैं बना दे रहा हूँ आप इसको प्रैक्टिस करें, आपको समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे अब हम इसको पढ़ते हैं और समझना, समझने का प्रयास करते हैं। मैथ में मेन चीज़ ये होता है कि आप समझ गए तो आपको कुछ भी मतलब समस्या फील नहीं होगा, आप तुरंत बना सकते हैं। स्टेट द प्रॉपर्टी, अब यहाँ पे प्रॉपर्टी बतलाने के लिए कहा जा रहा है, वही प्रॉपर्टी जो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल था या अल्टरनेट इंटीरियर एंगल था, अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल था, ये सारी चीज़ें जो है उसी को बतलाने के लिए कह रहा है। Property that is used in each of the following statement. यहाँ पे जो स्टेटमेंट दिया हुआ है इस फिगर को लेकर के जो स्टेटमेंट दिया हुआ है तो उसके द्वारा आपको प्रॉपर्टी बतलाना है, ठीक है। पढ़ते हैं, इफ ए पैरेलल बी, देखिए ये लाइन जो है आप देख रहे हैं, अब ये पैरेलल है, बिल्कुल सीधा, इसके सीधा इक्वल डिस्टेंस है और सीधा चल रहा है, इसको पैरेलल बोलते हैं। तो यहाँ पे बतलाया गया है, ये बतला दिया है, पैरेलल का सिंबल दे दिया है, ए बी पैरेलल है, then angle one equal to angle five. ध्यान दीजिए यहाँ पे एंगल वन है और एंगल फाइव है, एक बाहर एक अंदर, एक बाहर एक अंदर, इस तरह का जो फॉर्मूला है वो उसको कहते हैं कॉरेस्पॉन्डिंग। याद रखने का ये तरीका है, आप अपना तरीका अपना सकते हैं, हम जो अपना तरीका हम अपनाए हैं हम उसको बतला रहे हैं, एक बाहर एक अंदर, इसमें होता है कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है। एंगल्स देना है आपको, एस लगाना है क्योंकि दो है, एक एंगल दो एंगल। तो यहाँ पे हम सिर्फ लिख देते हैं कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स। यहाँ पे नीचे इसका स्पेलिंग दिया गया है, अगर आप नहीं जानते तो स्पेलिंग यहाँ पे है, और बार बार लिखने का प्रयास करेंगे तो आपको स्पेलिंग आ जाएगा। देखिए यहाँ जगह का प्रॉब्लम होगा, पेपर ले लेंगे हम, आप समझ गए हैं, बस ये सबसे ज़्यादा जरूरी है। दूसरे नंबर में if angle four equal to angle six then A B parallel A parallel B, A B जो पैरेलल तो है ही, अब बोल रहा है कि angle four equal to angle six. यहाँ पे देखते हैं फोर कहाँ है, फोर यहाँ पे है और सिक्स कहाँ है, यहाँ पे। देखिए एक साइड इधर एक साइड इधर, ये याद रखने का तरीका मैंने अपनाया है, आप अपना अलग तरीका अपना सकते हैं, एक इधर है और एक इधर है, ठीक है। तो इसका मतलब हो गया अल्टरनेट हो गया, ठीक है। और ये जो है इंटीरियर अंदर में ही आ रहा है, तो इंटीरियर, इसका मतलब हो गया अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे अटने वाला है नहीं, पेपर ले लेते हैं। कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, बुक जो है इस तरह का मोटी किताब रहता है तो प्रॉब्लम होता है, अभी इसको छोड़ देते तो ये ऊंचा हो जाएगा, इसलिए प्रॉब्लम होता है। फर्स्ट में हो गया और सेकंड में हो गया अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, सभी में एंगल्स लगेगा क्योंकि कोई सिंगल नहीं है, सभी डबल है, पेयर में है, इसीलिए अल्टरनेट, अल्टरनेट इंटीरियर angles, ये हो गया, एस लगेगा एंगल्स। और थर्ड नंबर में देखिए, थर्ड नंबर में क्या कह रहा है, if angle 4 plus angle 5 equal to 180 degree then A parallel B. देखिए 4 और 5, एंगल 4 5 एक ही साइड में है, इंटीरियर में है, ठीक है, एक ही साइड में है, इंटीरियर में है, तो इसको मैंने बतलाया था आपको, यहाँ पे नीचे में दिया हुआ है, देखिए interior angles on the same side ये लिखा हुआ है, बस इसी को लिख देना है, ऐसे ही हो गया, सेम साइड तो है और ट्रांसवर्सल के सेम साइड में है। इंटीरियर एंगल्स, इसका सेंटेंस थोड़ा सा लंबा है तो इसमें जो है आपको थोड़ा सा Revise कर लेंगे तो फिर आपको आसान हो जाएगा। सबसे पहले ये इंटीरियर है, तो यहाँ पे interior angles, interior angles on the same side, on the, यहाँ पे लिखने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, on the same side of the transversal, trans angles, transversal, इसमें ऐसे नहीं लगा है क्योंकि ट्रांसवर्सल जो होता है वो एक ही होता है, एक ट्रांसवर्सल पे जो एंगल बनता है उसी को पूछा जाता है, ठीक है, इसमें एस नहीं लगाना है। कंप्लीट हो गया क्वेश्चन नंबर 1। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।